विडियो डाली थी जो कि आप लोगों को बहुत ज्यादा पसंद आई होगी लेकिन मुसे किसी ने रिक्वेस्ट की है कि साड़ी के साथ जो मैंने मेकप किया थो वो तो परफेक्ट था लेकिन सूट के साथ थोड़ा सा लाइट मेकप बट वो न्यूली वेड एक लड़की है तो वो एक मेकप टुटूरियल वीडियो चाहती थी जिनके लिए मैं ये वीडियो शूट कर रही हूँ आपको भी ये वीडियो पसंद आएगी और आपको बहुत ज़्यादा है इस वीडियो से वीडियो में हम लोग आगर बढ़ते हैं और स्टेप बाइ स्टेप जानते ह ही अपने पेस को क्लीन किया है अब जोट IDs को करें करें हैं विल्कुल तो यहीडियो क्ति आइस के लिएप असे सवस्सेयल करें के शाजर करेंगे बre seconds करें चाहिए कि पास अब से जादा जड़ा काजल कर आइं जैसे मैं regular में काजल नहीं लगाती हूं लेकिन कल मैंने मेक अप में लगाया था तो उसका stain जो है ना वो रह गया होगा पहले स्टेप में हमारा क्लिंजर हो गया है तो यहां पर मैं आपको आज एलोगरा जेल के साथ करके दिखाती हूं कल जैसा कि मैंने आपको आइस क्यूब से मसाज करके दिखाया था यह जो मेक अप है ना अभी हम कर रहे है डे टाइम में तो आपको आइस मसाज वाला ज्यादा हैल्प करेगा लेकिन फिर भी क्यूंकि कल ही मैंने वह सेम प्रॉसस दिखाया था इसलिए आज कुछ हलब हो जा के साथ दिखा रहे हूं कि वह बहुत ज़्यादा लंबी ना हो इसके लिए मैं बहुत ही शॉर्टकट में कोसिस कर रहे हूं कि आपको समझा पाऊं कि इसको थोड़ा सा ड्राइजर होने देंगे उसके बाद हम आगे का प्रॉसस स्टार्ट करेंगे इस स्टेप में हम यह एक साथ मिलाएंगे जिसमें पहला है फांडेशन दूसरा है मौश्राइजर और तीसरा है क्रीम यह और यह मैंने पूंट का यूज किया है और यह जो है यह मेवलीन का है तो आप अपने हिसाब से आपके पर जो भी फांडेशन है वो ले सकते हैं लेकिन आपको डे टाइम अगर आप मेक अप करें तो कोसिस करें बहुत ज़दा फांडेशन आपको नहीं लेना है उसकी जगह पे जो आप डेली क्रीम लगाते है ना उसकी मात्रा थोड़ी ज्यादा ले सकते हैं अगर थोड़ी सी मात्रा इतना थोड़ा इन तीनों को अच्छे से मिक्स कर देंगे मिक्स करते हुए फेस पे इस तरह से लगा लेना है दोनों हाथों को थोड़ा से रब करेंगे तो हाथों में गर्माहट होगी जिसे की बहुत अच्छा आपका जो मेक अप है ना बहुत ही अच्छा फुरे फेस पर फैलेगा जो बचा हुआ है ना उसको हम ने केरिया में लगा लेंगे अगर मौशरी रखोप स्कीट कर देते ना तो आपका जो मेक अप है ना उसमें क्रैक्स आजाएंगे या फिर मेक अप जो है ना वो बहुत जल्दी काला पढ़ जाता है तो आपको एलोगरा जेल का जो स्टेप मैंने बताया वो भी करना है यह हम जो एलोगरा जेल है ना वो प्राइमर की जगह पर लगा रहे हैं तो बिल्कुल आपको इसको स्टीप नहीं करना है साथ में आपको फांडेशन की मात्रा बहुत थोड़ी लेनी है अगर आप डे टाइम में मेक अप कर रहे हैं तो इसके देखें यह तीसरे स्टेप से ही फेस बहुत ज़्यादा क्लीन हो गया है स्टेप में लियोन ब्यूटी का कॉंपेक लगाएंगे आपके पर जो भी फेस पैक है आप वो लगा सकते हैं देखें मैं किसी ब्रांड को प्रमोट नहीं करी हूं जो रेगलर बेस पर जो भी मेक अप कर प्रोड़क्ट में यूज करती हूं जो मुझे पर्सनली पसंद आते हैं बस मैं वही आपको बता रही हूं इसके फिनिश यो है न वो बहुत अच्छी होती है यह मैंने ओनलाइन नहीं लिया है यह मैंने अपने लोकल सोप से लिया है कलर सेंस का लिप्स्टिक है जो कि इस ड्रेस से मैचिंग करता हुआ है तो मैं इसको लगा रही हूं तो पोसिस करें कि मैचिंग लिप्स्टिक होना तो बहुत ज्यादा अच्छी लगती है खासकर अगर आपने पिंक पहना है अगर आपने मैरून पहना है अगर रेड पहना है तो उसके साथ जो मैचिंग लिप्स्टिक ही अच्छी लगती है अब lip liner को भी आप skip ना करें lip liners क्या होते न मेरे जो lips है न वो थोड़े से बड़े हैं आप देख सकते हैं थोड़े मोटे हैं तो मैं लिप liner के बगर मैं lipstick लगाना prefer नहीं करूँ या अगर आपके lips भी मेरे जास्पने मोटे हैं या फिर अगर आपके लिप्स बहुत ज़्यादा पतले है ना तो लिप्स अगर लिप्स लाइनर के साथ अगर आप लगाएंगे ना लिप्स्टिक तो बहुत अच्छी एक शेप जो है ना वो बहुत अच्छी आती है नेक्स स्टेप में क्योंकि हम दे मेकप कर रहे है तो इसलिए मैं फेस पर बहुत ज़दा हाइलाइटर बगारा लगाना मैं फिर पर नहीं करती हूं लेकिन अगर आपको पसंद दे तो आप लगा सकते हैं लेकिन आइज के एरिया को थोड़ा सा हाइलाइट करना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है तो इसके लिए मैं यहाँ पर हाइलाइटर आइज में यूज कर रही हूं और हलका सा नोज में यूज करूंगे बस इतना ही जबकि अगर आप नाइट में करें तो अपने चिक से अब देख सकते हैं कि जब मैंने नोज में अपने आपों में लगा लिया देखिए अभी ही बहुत ही खुबसूरत दिख रहा है अब जाए जाए तो मुझे यह कमेंट में जरूर बताइए कि हां किसके किसकी आइलाइनर जो है वो खुद से एक बार में ही परफेक्ट लगती है तो बहुत ही अच्छी एक फिनिश देती है उसके बाद हम लगाने वाले है काजल जो अगर सूट के साथ बहुत जादा अगर हैवी हैस्ट्राइल भी कर लिया जाना तो बहुत ज्यादा अच्छा नहीं लगता है मैं बहुत सारे वीडियो बना रखी है तो अगर आपको यह हैस्टल पसंद नहीं आता है तो कोई दूसरी हैस्टल भी आप जाके देख सकती है मेरे शौट्स वीडियो में आपको बहुत सारे हैस्टल के वीडियो मिल जाएगी इन दोनों को है ऐसे पीछे मिला करना आप चाहे तो कोई रबर लगा सकती है चोटी सी या फिर मैं तो यहां पर क्लिप का यूज़ कर रही हूं क्लिप से हैं बालो को सिक्योर कर दूँगी यह मेरी ड्रेस से मैचिंग करती हुई मेरे पास क्लिप है तो इसको मैं यहां पर लगा ले दिए तो इन क्लिप से मैंने डेकोरेट कर दिया है अपनी हैस्टाइल को उसके बाद इस ड्रेस के साथ ना निसके अगर आप सूट पहन दी तो आपको लंबे जो मंगल सूतर होत हुई यह चोटी वाली मंगल सुतरी यह तो गोल्ड की है लेकिन ऐसा कोई जरूरी नहीं है आप आप अर्टिफीशियल भी पहन सकती है और अगर शॉर्ट वाली अगर ड्रेस के साथ पहनी जाएना तो बहुत ज्यादा अच्छी लगती है इस ड्रेस के साथ में बहुत ज़्यादा पहनने का मैंने नहीं सोचा है तो सिंपली अभी मैं यह यह पहनूंगी जो की थोड़े बड़े साइज के है और यह ड्रेस के साथ मैचिंग भी हो रहा है तो बहुत ही अच्छे लग रहा है मैंने चूडी बहुत फुल हाथ पहनी वही है क्योंकि यह मैंने सोचा है कि न्यूली वेट जो लड़कियां होती है उनके लिए मैंने स्कोच कर किया है लेकिन अगर आप चाहे तो आप एक हाथ में चूडी और एक हाथ में ब्रैस्ट पहन सकती है या फिर दोनों हाथ में मैं जो फुड़े पहने वहां पहने आपके अपनी चौणी से लेकिन इस के साथ ना भरे भरे जो चूड़े लग लगदिती तो मैंने सुचा कि इस चूडी वें कि उपकी में नहीं उतारी और यह बहुत ही अच्छा लग रहा है तो यह मेरा फूल लोक साथ यह कैसा लग यह आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताए, I hope कि मैंने आपको सारी जो step by step मैंने आपको समझाने में help की होगी, I hope कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई, अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूले, मिलते हैं आपने नेक्ट वीडियो में बच्वाऑ लाइ